हेलो एवरिवन आज बनाते हैं पोस्तो पराठा जिहां इसे खशखाश या पॉपी सीट्स भी कहते हैं बहुत ही मज़ेदार ये पराठा बनता है लेकिन चर्चे में थोड़ा कम है ये आलू के पराठे से कई गुना ज़्यादा मज़ेदार बनता है और इसके दाने प्रोट यहां पर आधा कप पॉपी सीर्स लिया है इस दाने में कभी कभी कंकर पथर होता है या मट्टी होती है तो इसे धो कर अच्छी तरह से चान कर कड़क धूप में सुखाने के बाद ही इसका पराठा बनाये तो यहां पर मैंने काली मिर्च और नमक का इस्तामाल किया है का चीटा देकर इसे पीस लिया है आप देख सकते हैं कि यह पिसने के बाद बिलकुल डो की तरह से हो गया है लेकिन इसको पीसने के लिए आपका मिक्सी पावरफुल होना चाहिए तो अब पीसे हुए पॉपी सीर्स के मैंने छोटे-छोटे टुक्रे कर लिये यहां पर इ अगर आपको पसंद हो तो प्याज और धनिया की नरम पत्तियों को बारीक कतर कर डाल सकते हैं मगर कई बार प्याज की वज़े से पराठे फटने लगते हैं इसका खास खायल रखें अब इसके बाद आटा बना कर तयार कर ले मैंने यहां पर पराठे के लिए मैदे को गू की अलैस्टिक सिटी को दूर करने के लिए और ज्यादा सौफ्ट पराठा बनाने के लिए इसे गरम पानी से गूता है यहां पर मैंने एक टीए स्पून प्योर घी इस्तामाल किया है आप चाहें तो वेज़ेटेबल वाइल भी इस्तामाल कर सकते हैं मगर घी से पराठा ज हिए थोड़ा कम ही पानी से इसामाल होगा पानी वहुत ज्यादा गरम है इस लिए अभी चमच का इस तामाल करना ही बहतर होगा इसी तरह से रुकरुकर मैं इसे 299 होने तक गूतं लूगी पोस्ता दाना का पराठा एक rich cuisine है इसलिए इसको breakfast में लेना ही ज्यादा मुनासिब होता है ये काफी heavy होता है और जैसा कि मैंने कहाँ इसका दूचार पराठा खा लेने के बाद घंटो भूक नहीं लगती तो अगर आप कहीं सफर में जा रहे हो तो इस पराठे को ले जाना बहुत ही बेतर होता है क्योंके इसके साथ अगर सबजी ना भी ली जाए तो ये बहुत मज़े का लगता है साथ ही इस पराठे की अच्छी बात ये है कि ये जितना गरम गरम मज़ेदार लगता है उससे भी कहीं जादा ये दूसरे दिन जब ये ठंडा हो जाता है तब इसका मज़ा और ज्यादा एंहेंस कर जाता है तो जब भी आप इसे बनाए थोड़ा ज्यादा ही बनाएं अच्छी बात ये है कि इसकी स्टफिंग डाइबेटिक फ्रेंडली भी है तो इधर मैंने इसे मुक्की लगाते हुए खूब अच्छी तरह से गूत लिया है अब इसे दस मिनट तक रिस्ट पर छोड़ देना होगा अब इसके छोटे-छोटे पेड़े तोड़ लेने हैं और इसकी कटोरियां बनाकर एक एक गोला जो हमने पहले तयार किया था वो इसमें भर लेना है और ये बहुत अच्छे से इसका लोई बन जाता है और इसे भरने में कोई दिकत नहीं होती ना तो ये तूटता है ना फटता है ना इसकी स्टफिंग बेलने पर बाहर निकल कर आती है क्योंकि इसका आटा बहुत जबर्दस्त गूथा गया है तो अब इसे नॉर्मल पराठे जैसा बेल कर क्रिस्प फ्राई कर ले मैंने फराई करने के लिए यहां पर प्योरगी का इस्तामाल किया है आप इसे किसी भी कुकिंग मीडियम में तल सकते हैं आप देख सकते हैं ये अभी से कितना रिच और कितना टेस्टी दीख रहा है तो देखिए ये बनने के बाद और रख देने के बाद बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है जाड़े के दिनों में हमारे घरों में ये पराठा एक या दो बार जरूर बनाया जाता है और इसका इंतजार हमें पूरे सीजन होता है तो आप भी इसे बनाएं और जब भी आप उस्तादाना पीसें इस्तामाल से ज्यादा पीसें क्योंके थोड़ी क्वांटिटी मिक्सी पॉट में पीसने में कताएगी और बचा हुआ जो इस्टॉफिंग होगा आप उसे रख कर कई दिन पराठा बना सकते हैं कोई खराबी नहीं होगी हाँ मगर आठा आप बिल्कुल फ्रेश सांदें क्योंके पुराने आठे से पराठा मज़ेदार नहीं बनता और नहीं सॉफ्ट होता है तो इसे बनाएं खाएं और खिलाएं और अपने अनुभव हमारे साथ जरूर शेयर करें तो जिन लोगों ने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है वो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें उमीद है आज की रेसेपी को आपने इंज्जॉय किया होगा थेंक यू, हैव अनाइस डे, बबाई